दोस्तों, jaiprakash power ventures limited की बात तो स्टॉक में आज बहुत ज़बरदस्त गिरावट हुई है। आप ये देख ही सकते हो कि लोगों को आज बहुत ज़बरदस्त नुकसान हुआ है, क्योंकि स्टॉक लगभग देख सकते हो कि 10% के आसपास गिरा है और जो स्टॉक इलेवन रुपीज़ तक पहुंचा था वो इस समय देख सकते हो कि नाइन रुपीज़ से भी नीचे चला गया है। अब इतनी बड़ी जो भारी गिरावट हुई बाजार में, उसके पीछे वजह क्या है और क्या इस समय jp power से हमें निकल जाना चाहिए या फिर इस समय डिप में खरीदारी का मौका समझ के इसमें खरीदारी करनी चाहिए? क्या है jp power की आगे की रणनीति, उसको समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और बाजार में जितनी भयंकर गिरावट हुई उसके पीछे वजह क्या है। वैसे अगर आप देखें तो ये तो क्लियरली समझ में आ रहा है कि 2030 तक कोल डिमांड पीक पर होगी। जिस तरह से इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन बढ़ रहा है उसको पूरा करने में थर्मल पावर प्लांट का ही सबसे बड़ा योगदान होगा। इस समय भी करीब 73% जो भी इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल होता है वो थर्मल पावर प्लांट के माध्यम से ही आती है। तो ऐसे में jp power जिसकी खुद की दो कोल माइंस है, इसका फ्यूचर तो ब्राइट है, लेकिन इस समय बाजार के सेंटिमेंट बिगड़े हुए, तो हमें क्या करना चाहिए जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले बाजार की बात करें तो आज बीएसई सेंसेक्स 64,571 पर आ चुका है। 825 पॉइंट की भारी गिरावट यानी 1.26% गिरा बीएसई सेंसेक्स। और आप देख सकते हो कि 65,000 का स्तर भी टूटा और काफ़ी ज़बरदस्त गिरावट हुई है। अब आप ये देख ही सकते हो कि जो इंटरनेशनल मार्केट काफ़ी वीक थे उसके बावजूद भी हमारे बाजार में शुरुआत तो पॉजिटिव हुई थी, लेकिन फिर एक तरफा गिरावट का माहौल बना। वैसे दो बजे ढाई बजे तक तो बाजार स्टेबल था, दो सौ ढाई सौ पॉइंट की गिरावट थी, लेकिन जैसे ही बाजार क्लोज होने का समय आया एक तरफा गिरावट शुरू हुई। और ये गिरावट कहाँ से हुई इसको भी आगे समझने की कोशिश करेंगे, कहाँ से आखिर इतनी बड़ी गिरावट निकल कर आई। वैसे निफ्टी एनर्जी में भी बहुत बड़ी गिरावट हुई है, twenty six thousand four hundred forty nine के स्तर पर आप देख सकते हो कि करीब 1.88% की बड़ी गिरावट हुई है, यानी बाजार के मुकाबले भी निफ्टी एनर्जी में बड़ी गिरावट थी और उसका असर निगेटिव देखने को मिला हमें jp power के ऊपर। अब इंटरनेशनल मार्केट खुल चुका है और वहां से काफ़ी सी जो सिग्नल है वीक निकल के आ रहे हैं, वहां पे बाजार गिरावट के साथ दिखाई दे रहे हैं। डाउ जोन की बात करें तो 30,078 के स्तर पे 0.15% की गिरावट है। गिरावट बड़ी तो नहीं है, लेकिन इस समय गिरावट का माहौल तो बना हुआ है। एस एन पी 500 की बात करें तो 4,220 के स्तर पे 0.094% की गिरावट है। तो ये मामूली सी गिरावट है, कह सकते हैं कि एक तरह से फ्लैट दिखाई दे रहा बाजार। नेस्डेक कॉम्पोजिट की बात करें तो 12,971 के स्तर पे 0.096% की गिरावट है। रजल 2000 इंडेक्स की बात करें तो 1674 के स्तर पे 0.40% की गिरावट है। तो सभी बाजारों में गिरावट है, लेकिन गिरावट लिमिटेड है। अब आज बाजार में बहुत ज़बरदस्त गिरावट हुई, करीब 850 पॉइंट की गिरावट हुई, लेकिन उसके बीच में चौंकाने वाले आंकड़े निकल कर आए, वो है एफ I D I के। इतनी भारी गिरावट में भी आज एफ I ने बाजार में खरीदारी की है, इस आंकड़े ने होश उड़ा दिए। लग रहा था कि आज एफ I ने बाजार में भारी बिकवाली की, लेकिन ऐसा बिल्कुल हुआ नहीं है। आज एफ I बाजार में खरीदार थे।
ये दूसरा दिन है जब एफआई ने बाजार में खरीदारी की है। देख सकते हो कि फ्राइडे को भी उन्होंने 456 करोड़ रुपीस की नई खरीदारी की थी। आज उन्होंने 8,229 करोड़ का नया इन्वेस्टमेंट किया, सामने 7,977 करोड़ रुपीस की बिकवाली की। तो उनका जो खरीदारी का आंकड़ा निकल के आ रहा है वो 252 करोड़ का पॉजिटिव है, यानी आज जितना उन्होंने माल खरीदा उससे कम माल उन्होंने बेचा है। तो आज वो बाजार में बायर बने इतनी बड़ी गिरावट के बावजूद भी, यानी एफआई बाजार में खरीदारी किए हैं आज, ये बहुत अच्छी बात है। दूसरा एक और बड़ा चौंकाने वाला आंकड़ा निकल कर आया वो है डीआई का। इतनी भारी गिरावट में भी डीआई ने आज जम के खरीदारी की है। आप ये देख ही सकते हो आज 8022 करोड़ की उन्होंने नई खरीदारी की है, सामने 6910 करोड़ की बिकवाली की है। तो उनका जो खरीदारी आंकड़ा है वो 1111 करोड़ पॉजिटिव है। तो इतनी भारी गिरावट हुई है बाजार में, लेकिन आज एफआई और डीआई ने जम के खरीदारी की है। तो ये तो क्लियरली समझ में आ रहा है कि ये एक पैनिक माहौल था। आज पैनिक सेलिंग हुई है और वो हुई है रिटेल इन्वेस्टर की तरफ से, क्योंकि जितने बड़े इन्वेस्टर है, चाहे वो डीआई हो या एफआई, सब ने आज खरीदारी की है। इसका मतलब बाजार में आने वाले समय फिर से एक पॉजिटिव संभावना बनेगी, बाजार फिर से बाउंस बैक दे सकता है, ये आज के सिग्नल दिखाई दे रहे हैं। तो पूरा का पूरा जो पिक्चर है वो क्लियर हो गई यहाँ पे। अभी जो गिरावट हो रही है, रिटेल इन्वेस्टर जो डर रहे हैं, उसके पीछे भी चार बड़ी वजह। एक तो इसराइल और हमास का जो युद्ध है वो तेजी से आगे बढ़ता जा रहा है और लग रहा है कि और भी बहुत सारी कंट्रीज इसमें शामिल हो सकती है और कई ये आगे जाके थर्ड वर्ल्ड वार न बन जाए, और इसी ने लोगों को काफ़ी डरा है। यह कहना है अरुण केजरीवाल, जो फाउंडर है केजरीवाल रिसर्च के, उनके हिसाब से जियो पॉलिटिकल टेंशन जो बढ़ रही है, यह एक तरह से इसे मार्केट से लोग काफ़ी पैसा निकाल रहे हैं, स्पेशली रिटेल इन्वेस्टर डर रहे हैं। सेकेंड जो रीजन बड़ी बन रही है वो है यूएस डॉलर, जो बहुत मजबूत हो चुके हैं रुपया के सामने, और देख लो कि यूएस डॉलर इंडेक्स है वो करीब 106 तक पहुंचा है। इससे वीकनेस बाजार में बनी है और हो सकता है कि इससे यूएस में देखिए डॉलर का फ्लो यहाँ से कम हो जाए और, और इंडियन रुपीज़ घटे। तो अविनाश गोरस्कर का कहना है कि ये जो बड़ा रीजन बन रहा है कि यूएस डॉलर लगातार मजबूत हो रहा है और इस वजह से इंडियन रुपीज़ कमजोर पड़ रहा है, उससे भी यहाँ पे बाजार में बिकवाली दिखाई दे रही है। तीसरा जो रीजन बना है वो है इन्फ्लेशन की प्रॉब्लम। अविनाश गोरास्कर का कहना है कि आगे जाके इन्फ्लेशन बढ़ सकती है, क्योंकि ऑयल डिमांड आप समझ सकते हो कि इंडिया की बहुत ज़बरदस्त है, 85% हम ऑयल इंपोर्ट करते हैं। और आप देख सकते हो कि जब इस समय जो इजराइल की और युद्ध शुरू हुआ है, हो सकता है कि मिडिल ईस्ट कंट्री ऑयल की जो है सप्लाई कम कर दे, ऐसे में प्राइस बढ़ने की संभावना होगी। अगर ऑयल की प्राइस बढ़ जाती है क्रूड ऑयल की, तो आप समझ सकते हो कि सीधा कैसा है उसका असर इन्फ्लेशन भी होगा, महंगाई बढ़ जाएगी और इसने भी पूरा माहौल बिगाड़ा है। और जो रीज़न है चौथा वो है एफआई की सेलिंग। एफआई लगातार बिकवाली करे, क्योंकि यूएस डॉलर मजबूत हो रहा है, ऐसे में वो बाजार में बिकवाली करे। लेकिन आज का जो सिग्नल है वो थोड़ा सा उलट है, आज एफआई ने खरीदारी की है तो इससे थोड़ी सी राहत तो मिल रही है, लेकिन ये चार बड़े रीजन बन रहे जो बाजार के लिए इस समय निगेटिव बन रहे हैं। लेकिन बाजार के लिए जो शुभ संकेत है कि आने वाले समय में काफ़ी कंपनियों के रिजल्ट आने वाले, रिजल्ट जो पॉजिटिव होंगे तो वो बाजार को एक बाउंस बैक दे सकते हैं।
आज की जो गिरावट है इसमें करीब 12.79 लाख करोड़ का पैसा डूबा है लोगों का। बहुत ज़बरदस्त आज गिरावट सभी इंडेक्स के अंदर थी, मेटल में, आईटी, रियल्टी, बैंकिंग शेयरों में काफ़ी बड़ी गिरावट हुई है। अब आप देख सकते हो कि कुछ रिजल्ट आएंगे, करीब 250 कंपनियों के रिजल्ट है, जिसमें आप देखें तो Reliance Industries, Axis Bank, Tech Mahindra, Asian Paints, Maruti Suzuki, Bajaj Finserv, SBI Life, Cipla और डॉक्टर रेड्डीज, एनटीपीसी जैसी बड़ी कंपनियों के रिजल्ट आएंगे। ये रिजल्ट के ऊपर बाजार की संभावना बन सकती है, इसके लिए हमें वेट करना होगा। अब जयप्रकाश पावर वेंचर्स लिमिटेड की बात करें, स्टॉक की शुरुआत 9.75 पर हुई, तो शुरुआत तो पॉजिटिव हुई क्योंकि क्लोजिंग थी फ्राइडे की 9.70 की, लेकिन बाद में देखें तो गिरावट का माहौल बनने लगा और इसमें eight point eight, nine point eight zero का हाई बना के जो स्टॉक का लो बना है वो 8.70 का, यानी एक ही दिन में अगर आप देखें तो भारी अप डाउन देखने को मिला करीब वन रुपीज़ का, और बहुत ज़बरदस्त लोगों को नुकसान हुआ है jp power में आज। और अंत में 8.80 के आसपास क्लोजिंग रही है, जहाँ पे 9.28% की बड़ी गिरावट हुई। तो बहुत ज़बरदस्त आज गिरावट हुई है क्योंकि बाजार में आज सेंटीमेंट बिगड़े। आज देखें तो स्मॉल कैप में गिरावट हुई, निफ्टी एनर्जी में भी गिरावट थी, इस वजह से आज jp power भी टूटा। इसकी परफॉर्मेंस देखें तो 16 अक्टूबर को स्टॉक 9.45 के आसपास था, 1.6% की गिरावट हुई थी। 17 अक्टूबर की बात करें स्टॉक की क्लोजिंग 9.55 के आसपास, जहाँ पे 1.1% की तेजी बनी। 18 अक्टूबर को स्टॉक बिल्कुल फ्लैट था 9.55 के आसपास ही, लेकिन 19 अक्टूबर को काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया स्टॉक ने, 9.95 पे चला गया, 4.2% की शानदार तेजी के साथ में। लेकिन 20 अक्टूबर को स्टॉक में फिर गिरावट हुई और 9.70 के आसपास आ गया, 2.5% की गिरावट के साथ, और आज काफ़ी बड़ी गिरावट हुई है। अब यहाँ पे इसके बीच में कुछ बड़ी डील की तरफ चलते जिसकी वजह से ये गिरावट हुई। तो सुबह नौ बजकर अट्ठाईस मिनट पर नाइन पॉइंट सिक्स जीरो की प्राइस से करीब 21 लाख शेयरों की बिकवाली हुई। फिर ग्यारह बजकर सात मिनट पर नाइन पॉइंट टू जीरो की प्राइस से यहाँ पे करीब देख सकते हो कि 22 लाख शेयरों की एक बड़ी बिकवाली और हुई। उसके बाद ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर नाइन पॉइंट वन जीरो की प्राइस से 20 लाख शेयरों की एक बड़ी बिकवाली हुई। फिर उसके बाद बारह बजकर बावन मिनट पर नाइन पॉइंट वन जीरो की प्राइस से 27 लाख शेयरों की एक ज़बरदस्त बिकवाली हुई। और फिर एक बजकर तीन मिनट पे नाइन की प्राइस से करीब 39 लाख शेयरों की ज़बरदस्त बिकवाली हुई। तो ये जो बड़ी बिकवाली हुई उससे पूरा सेंटीमेंट बिगड़ा और बाजार में ज़बरदस्त गिरावट हुई। इसलिए अभी हमें इंतजार करना होगा, बाजार को स्टेबल होने दे, उसके बाद ये स्टॉक कमाल कर सकता है। वैसे भी रिजल्ट आने वाला है, रिजल्ट अगर बेहतर आएगा तो उसको एक नया ट्रिगर मिलेगा और फिर स्टॉक तेजी से आगे भाग सकता है। तो ऐसे में जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर वो बने रहे, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर इस समय खरीदारी करना चाहते तो थोड़ा वेट करें, बाजार को एक बार स्टेबल होने दे, उसके बाद में ही निवेश कर सकते हैं आप। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़ा ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.